हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम multiple Chrome browsers यूज कर सकते हैं, साथ ही किस तरह से हम multiple accounts को यूज कर सकते हैं। मल्टीपल ईमेल के अकाउंट को, यूट्यूब के अकाउंट को, जीमेल के अकाउंट को, सबको यूज करेंगे। हमको बार-बार किसी अन्य ईमेल में, हमारे अन्य ईमेल में लॉगिन नहीं करना पड़ेगा। तो देखते हैं हम क्या करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम मैं जाऊंगा Google Chrome में। तो यहाँ पे देखिए मैंने multiple अकाउंट बन के रख, बना के रखे। किसी भी अकाउंट को मैं क्लिक करूंगा तो ओपन होगा, मुझे लॉगिन के लिए नहीं मांगेगा, एक ही बार लॉगिन के लिए मांगे-, मांगेगा, उसके बाद लॉगिन के लिए नहीं पूछेगा। तो मैं इस अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए ये अकाउंट यहाँ पे चालू हो गया। ओके, तो देखिए ये यहाँ पे ईमेल है इसका, और ये देखिए यहाँ पे भी है। तो मैं यूट्यूब को जाके दिखाता हूँ। तो मैं यूट्यूब को जाता हूँ, यहाँ से देखिए मैं यूट्यूब को जाता हूँ, तो मैं यूट्यूब में यहाँ पे चला गया। तो यूट्यूब का ये मेरा अकाउंट है। ओके, तो देखिए मैं चाहता हूँ अन्य जो मेरा ईमेल आईडी है या फिर अन्य अकाउंट में लॉगिन करना या फिर जाना या फिर ब्राउजर में जाना, तो यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और मैं अनदर अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। ओके, तो देखिए ये अनदर अकाउंट ओपन हो गया। तो मैं फिर से एक बार आपको उसमें लॉगिन करके दिखाता हूँ। तो देखिए मैं यूट्यूब को चला गया। तो देखिए इसका नाम एस है और इसका नाम ए है, ये दोनों अलग-अलग अकाउंट्स हैं। तो देखिए इसे मैं क्लोज कर लेता हूँ। तो मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से इन अकाउंट को आप ऐड कर सकते हैं, अपने अनदर ईमेल आईडी को ऐड कर सकते हैं, जिससे आप यूट्यूब, जीमेल यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं ऑटोमेटिकली। आपको बार-बार ये पासवर्ड नहीं पूछेगा। तो क्या करेंगे, मैं इसे मैक्सिमाइज कर लेता हूँ। तो क्या करेंगे आप, आप यहाँ पे जाएंगे। देखिए यहाँ पे जहाँ पे आपका प्रोफाइल पिक्चर है उसके ऊपर भी एक प्रोफाइल पिक्चर आपको ब्राउजर में दिखाई देगा Google Chrome में, उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऐड बटन मिलेगा। देखिए ये ऐड बटन मिलेगा, गेस्ट को नहीं जाइए, ऐड को जाइए। हम नया अकाउंट डालना चाहते हैं इसके अंदर, तो ऐड को जाइए। तो यहाँ पे ये साइन इन के लिए पूछेगा और continue without an account, account के बिना आपको भी परमिशन देता है, लेकिन मैं चाहता हूँ साइन इन करना, तो मैं साइन इन के लिए जाऊंगा। ओके, तो ये ईमेल आईडी मांगेगा, आप ईमेल आईडी डाल दीजिए, उसके बाद पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड डाल दीजिए, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। और नेक्स्ट नेक्स्ट कीजिए। और ईमेल और पासवर्ड डालने के बाद ये पूछेगा आपके ऑल अकाउंट का सारा डेटा सिंक करना है या नहीं। मैं नहीं चाहता, अगर आप चाहते हो तो यस I am कीजिए, मैं नहीं चाहता तो नो थैंक्स कर दूंगा। उसके बाद इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। आप जो चाहे कलर यहाँ पे दे सकते हैं, जो चाहे वो नेम यहाँ पे दे सकते हैं, कोई भी नेम आप दे सकते हैं। देखिए मैंने ये नाम दे दिया, आप कोई भी नाम दे सकते हैं, कोई भी कलर दे सकते हैं। तो मैंने ये ग्रीन या फिर जो पहले था वही अच्छा है, तो मैं ये कलर देता हूँ, तो मैं डार्क कलर कुछ तो दे देता हूँ। देखिए डार्क कलर दे दिया इसके लिए, और उसके बाद डन कर दिया। तो मेरा ये नया अकाउंट चालू हो चुका है। तो मैं इसे यहाँ से क्लोज कर लेता हूँ और इसे भी क्लोज कर लेता हूँ। तो देखते हैं हम किस तरह से इस, इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। तो आप Google Chrome में जाइए।
तो देखिए आपके सारे अकाउंट जो कोई भी हो गए वो यहाँ पे दिखाई देगी। तो मैं मेरा जो ओल्ड अकाउंट है उसी को यहाँ से पहले ओपन कर लेता हूँ। तो मैंने जो ओल्ड अकाउंट है उसे ओपन कर लिया। तो उसके बाद मैं यूट्यूब को जा सकता हूँ, कहाँ पे भी जा सकता हूँ। तो मैं देखूँ यूट्यूब में जाऊँगा तो मैं यूट्यूब में चला गया, यहाँ पे से यूट्यूब में चला गया। तो देखिए मैं मेरे ओल्ड अकाउंट से ही यहाँ पे लॉगिन हूँ। देखिए ऐसे मेरे ओल्ड अकाउंट से ही लॉगिन हूँ। तो मैं चाहता हूँ और एक अकाउंट से लॉगिन करना, बहुत ही सिंपल है। तो आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और जिस अकाउंट को आपको लॉगिन करना है तो देखिए इस अकाउंट को, ये देखिए ये अकाउंट है वी वाला, उससे मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो देखिए ये आ गया यहाँ पे, ओके। तो उसका नाम भी आप यहाँ से देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे है, ओके। और मैं और एक अकाउंट से लॉगिन करना चाहता हूँ तो मैं इसे मिनिमाइज कर ले करके यहाँ से ले, ला लेता हूँ और यहाँ से क्लिक कर लेता हूँ और मैं इस अकाउंट को प्रज्ञा नाम का जो अकाउंट है उसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। तो देखिए ये भी अकाउंट आ गया, इसका नाम भी सेम है लेकिन इसका नाम मैंने प्रज्ञा रख दिया है, ओके। तो और एक अकाउंट से लॉगिन करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से देखिए यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ और मैं ओल्ड एक अकाउंट है वो है एस ए नाम से, उसे भी क्लिक कर लेता हूँ। तो देखिए और एक अकाउंट हो चुका है। तो आप यूट्यूब को जाएंगे तो हर एक का जो कोई भी लॉगिन होगा वो अलग ईमेल आईडी से होगा। तो देखिए इसका आईडी अलग होगा, इसका आईडी अलग होगा, इसको भी मैं यूट्यूब से लॉगिन कर लेता हूँ, इन सब का भी आईडी अलग होगा। तो इस तरह से आप जो है देखिए यस है यहाँ पे, तो मैं यहाँ से भी आपको यूट्यूब को लॉगिन करके दिखाता हूँ। हर एक का आईडी अलग होगा, ईमेल आईडी और पासवर्ड सब कुछ अलग होगा और बार-बार आपको पासवर्ड और ईमेल डालने की भी जरूरत नहीं होगी। तो देखिए ये वी है, ये पी है, ये ए है और ये एस है। तो दोस्तों ये सिंपल तरीका था multiple Chrome ब्राउजर को यूज करने का, साथ ही आपके multiple accounts के साथ, वो भी सेम टाइम। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।